Hey guys, welcome और welcome back to my channel Shiv cooking queen. मेरा नाम है Shivani and welcome back guys. And I am sorry guys, एक महीने से कोई भी वीडियो नहीं आ रही थी, थोड़ी सी तबीयत भी ठीक नहीं थी और थोड़ा बिजी भी थी। तो आज मैं आप लोगों के साथ ना बहुत एक अमेजिंग सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, patta gobhi, जिसको हम cabbage भी बोलते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, डिलीशियस होती है। तो चलो वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने patta gobhi को ना छोटे-छोटे स्लाइसेस में कट कर लिया था और थोड़ा बारीक कट किया था। उसके बाद उसको तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई चढ़ाई। कढ़ाई में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जीरा और आधी छोटी चम्मच जीरा हम डालेंगे और इसे अच्छे से तड़कने देंगे। ऑयल आप जो भी यूज़ करते हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे एक मीडियम प्याज को ऐसे लंबे लंबे कट कर लिया था और दो मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ली थी। और हरी मिर्च का जो साइज़ है वो मैंने थोड़ा सा बड़ा रखा है ताकि अगर बच्चे भी खाएँ तो वो आराम से निकाल सकें। और अगर आपके घर पे भी बच्चे हैं तो मैं आपको एक ही एडवाइस दूंगी कि थोड़ी सी जो आ, हरी मिर्च होती है ना उसको थोड़ा बड़ा ही काटिएगा तो बच्चे आसानी से निकाल लेते हैं। उसके बाद ना प्याज को तेल के अंदर डाल के इसे अच्छे से हमें पकाना है। ज़्यादा हमें ब्लैक नहीं होने देना, हल्का सा ब्राउन होने तक इसको आपको पकाना है। यहाँ पे देखिए जो कलर है वो चेंज हो चुका है। फिर हमने जो वॉश किया था patta gobhi ना, उसको हम ऐसे ही इसमें डाल देंगे। और इन सारी patta gobhi को डालने के बाद हमें इसका मतलब पाँच मिनट तक वेट करना है ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। गाइस, patta gobhi खाना किस किस को पसंद है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मुझे तो patta gobhi ना राइस के साथ खाने में बड़ा मज़ा आता है, सर्दियों में खासकर मटर वटर डाल के बहुत मज़ा आता है। फिर उसके बाद मैंने ये डाल दिया है। फिर यहाँ पे मैंने आलू कट किए हैं, यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के आलू कट किए थे और इसका शेप और साइज़ मैंने आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, मैंने कितने आ, कट किए हैं किस हिसाब से। मैंने ये भी डाल दिया है और मैं थोड़ा सा डाल दूँगी नमक यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंगली। और इसको बस पाँच मिनट तक ना अच्छे से हम जब तक ये patta gobhi सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है। और जब जैसे ये सॉफ्ट होती है ना तो सब्ज़ी जो होती है वो अपना पानी खुद छोड़ देती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्की सी ये सॉफ्ट हो गई है, फिर भी मैं इसको चलाते हुए अच्छे से पका ले रही हूँ। और patta gobhi जो होती है ना वो बनने के बाद थोड़ी कम भी हो जाती है क्योंकि वो बिल्कुल सॉफ्ट सी हो जाती है। पाँच मिनट तक पकाने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बेसिक से मसाले। मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच डाली है हल्दी। उसके बाद यहाँ पे आधी छोटी चम्मच ही मैं डाल रही हूँ मिर्ची। आप जिस हिसाब से मिर्ची खाते हैं आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। ये एवरेस्ट की तीखी मिर्च है, तीखी मिर्च है तो थोड़ी सी तीखी होती है इसलिए मैं थोड़ी ही डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने डाल दिया है गरम मसाला। बहुत से लोग गरम मसाला सब्ज़ी बनने के बाद डालते हैं, मतलब आखिरी में, पर मैं जो गरम मसाला है वो पहले ही डाल देती हूँ ताकि जो उसका फ्लेवर है वो हमारी सब्ज़ी में बहुत अच्छे से घुल जाए। और एज यू कैन सी कि हल्का हल्का सा पानी आना स्टार्ट हो गया। अब मैंने यहाँ पे फ्रेश मटर डाल रही हूँ। अगर आप फ्रोज़न मटर डालना चाहते हैं तो आप फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं। अभी सर्दियों का सीज़न चल रहा है, बहुत अच्छी मटर मिल रही है तो मैंने इसलिए वही डाल दी। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिसे मैंने बारीक चॉप्ड किया है। बारीक चॉप्ड इसलिए किया ताकि वो अच्छे से गल जाएँ और जल्दी गल जाएँ।
तो मैंने यहाँ पे ये डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, आपको सिर्फ ऐसे ही रख के लिड कवर करके इसको आपको पाँच मिनट तक अच्छे से पकाना है। जो सिम गैस की सिम होगी ना, वो थोड़ा मीडियम ही रखिएगा, ज़्यादा हाई मत रखना, नहीं तो नीचे सब्ज़ी लग जाती है। पाँच मिनट के बाद लिड मैंने अलग किया, उसके बाद इसे अच्छे से चला ले रही हूँ ताकि जो सब्ज़ी है वो नीचे बिल्कुल लगे ना। और बस इसे चलाने के बाद एक बार मैं फिर कवर कर दूँगी, फिर दो से तीन मिनट के लिए इसे मैं मध्य आँच में अच्छे से पका लूँगी। दो तीन मिनट के बाद मैंने लिड कवर, जो लिड है उसको अलग करके एक बार और सब्ज़ी यहाँ पे चला रही हूँ। और यहाँ पर अब मैं ना जो आलू है वो चेक करूँगी कि जो आलू है वो पके हैं या नहीं। ये देखिए, मैं इस तरीके से आलू चेक करती हूँ, अगर वो बहुत स्मूथली कट गए हैं तो इसका मतलब वो पक गया है, और अगर हल्का सा मतलब एक वो होता है, समझ में आ जाता है जब आप काटोगे ना तो समझ में आता है कि वो पके हैं या नहीं। उस टाइम पे पके नहीं थे तो मैंने लिड को जो था वो फिर से कवर कर दिया था। अब यहाँ पे मैं एक बार और चेक कर रही हूँ तो जो आलू हैं वो अच्छे से पक चुके हैं। यहाँ पर मैंने डाल दिया हरी धनिया, फ्रेश हरी धनिया को अच्छे से धो के इसमें डाल दिया है। हाई फ्लेम पे मैं इसे दो मिनट तक अच्छे से भूंजूँगी ताकि जो सौंधापन है ना वो हमारी सब्ज़ी में आ जाए, क्योंकि सौंधापन आता है तो सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने लगती है। तो बस इसे चलाते हुए इसी तरीके से मैं अच्छे से भूंज लूँगी। और यहाँ पर जो सब्ज़ी है वो हमारी बनके रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं सर्व कर रही हूँ। आई होप आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर देना, बिल्कुल फ्री है ये। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करना। नेक्स्ट रेसिपी कौन सी चाहिए कमेंट में बताना। Bye bye guys.